देखो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि find the distance between point zero zero and thirty six fifteen. तो देखो, और उसके बाद में एग्जैक्टली NCERT का जो क्वेश्चन टू है उसमें क्या गिवन है कि सेक्शन सेवन पॉइंट टू में जो प्रॉब्लम है उसका भी बताओ। एग्जैक्टली वो यही पॉइंट्स हैं। देखो कैसे मैं बताता हूँ आपको, उसमें क्या गिवन है सेक्शन सेवन पॉइंट टू में कि ये एक टाउन है ए। अब खुद देखो ज़रा, इसके इधर ये ईस्ट डायरेक्शन है, इधर जाएंगे तो ये वेस्ट है, ये ऊपर वाली नॉर्थ है और ये नीचे वाली साउथ है, है ना। तो अब इन्होंने कहा है ए के ईस्ट में ये 36 किलोमीटर की लोकेशन पर, और फिर उस वहाँ पहुंचकर वहाँ से नॉर्थ में ये 15 किलोमीटर की लोकेशन पर, यहाँ से ये 15 किलोमीटर, ये 15 किलोमीटर हो गया और ये 36 किलोमीटर हो गया। यहाँ पर कोई टाउन प्रेजेंट है बी, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बताओ। तो इसको आप देखो पाइथागोरस थ्योरम से भी निकाल सकते हो, लेकिन हम इसको डिस्टेंस फॉर्मूले से भी करेंगे। देखो इसको अब हम ओरिजिन मान लेते हैं। Coordinate Geometry में यही चीज़ सीखनी है। Coordinate Geometry में क्या है, ये हमने ओरिजिन मान लिया, ये ज़ीरो ज़ीरो है इसका ए का कोऑर्डिनेट, ये बी का कोऑर्डिनेट क्या हो गया, देखो एक्स वाई होता, लेकिन एक्स कोऑर्डिनेट कितना है थर्टी सिक्स, यहाँ से यहाँ तक थर्टी सिक्स है और यहाँ से यहाँ तक वाई कोऑर्डिनेट है, यानी कि ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस है, ये दो ही एक्सिस होती हैं इस तरह से। ये एक्चुअल में होती क्या है, देखो आपने नंबर लाइन तो पढ़ा है ना, ये क्या होती है नंबर लाइन है ना, यहाँ पर ये ज़ीरो होता है, फिर ये वन होता है, फिर ये टू होता है, फिर ये थ्री होता है, अप टू इन्फिनिटी तक जाता है, पॉजिटिव इन्फिनिटी तक, इस तरह से। यहाँ पर ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, ये माइनस थ्री है, ये माइनस का फोर, डॉट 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 आगे जाता है, ये माइनस इन्फिनिटी तक। इसमें सारे के सारे रियल नंबर्स होते हैं, नेचुरल नंबर्स नहीं होते। मेरा मतलब नेचुरल नंबर्स होते हैं, बट नेचुरल के साथ साथ इंटीजर्स भी होते हैं और रेशनल नंबर्स भी होते हैं और इरेशनल नंबर्स भी होते हैं। तो ये टोटल मिलाकर के रियल नंबर लाइन होती है, है ना। तो ये रियल नंबर लाइन को यहाँ पर आप देखो, उसका ये ओरिजिन हो गया एक तरह से। आप सिंगल डायमेंशन में समझो, वन डी में समझो, ये क्या हो गया, वन डायमेंशनल हो गया आपका। तो इसमें आप एक ही पॉइंट बोल सकते हो ना, जैसे थ्री, तो थ्री को आप यहाँ पर पॉइंट आउट करोगे, ये पॉइंट बना दिया आपने। अब मैं इसके 90 डिग्री पर ऐसे एक और नंबर लाइन बना दूँ, ये एक और नंबर लाइन बना दी मैंने, जिसमें यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर और डॉट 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 यहाँ पर ये प्लस का इन्फिनिटी। ऐसे ही यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर माइनस टू, यहाँ पर माइनस थ्री, यहाँ पर माइनस फोर, यहाँ पर माइनस फाइव और डॉट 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 ये माइनस का इन्फिनिटी। तो ये दो नंबर लाइन हो गई ना 90 डिग्री के एंगल पर। इसको बोलते हैं coordinate geometry in two dimension. तो ये वन डायमेंशन ये हो गई और वन डायमेंशन ये हो गई, तो मीन्स ये टू डायमेंशन हो गई। अब इस तरह से है इसमें Coordinate Geometry जो टेंथ क्लास में आपके इंट्रोड्यूस हुई है।
और देखो अब क्या है कि अब आप यहाँ पर सिंगल पॉइंट रिप्रेजेंट नहीं करोगे, अब ये प्लेन बन गया। ये क्या है, पूरा प्लेन बन गया। जैसे ये प्लेन क्या है, अब ये एक पेपर है ना, ये एक पेपर है, तो ये प्लेन बन गया, सिंगल लाइन नहीं है। जब डॉट होती है ना, डॉट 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 मिलते हैं तो एक लाइन बनाते हैं, ऐसे कई सारी लाइंस मिल जाती हैं ना जब, तो ये पूरा प्लेन बन जाता है। समझ रहे हो आप, इस सारे को इस तरह से लाइन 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 बना दो तो इसकी क्या हो गई, अब ये प्लेन बन गया। ये क्या है, प्लेन। इसकी एक लेंथ है यहाँ से यहाँ तक, इसकी एक सेकंड डायमेंशन यानी विड्थ है यहाँ से यहाँ तक, तो एक प्लेन बन गया। तो ऐसे ही आप सपोज कोई पॉइंट बनाओगे, आप ये पॉइंट लिखो, ये पॉइंट है, अब तो इस पॉइंट को पॉइंट आउट किया तो इसको आप कैसे लिखोगे, इसको लिखोगे एक्स एक्सिस में थ्री है और वाई एक्सिस की तरफ ये वन और टू, ये टू है, तो थ्री कॉमा टू ये है ये पॉइंट थ्री कॉमा टू इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में। ऐसे ही इसमें रिप्रेजेंट करें इसको हम, तो ये क्या हो गया, एक्स एक्सिस पे थर्टी सिक्स जा रहा है और वाई एक्सिस पे फिफ्टीन जा रहा है, तो ये thirty six Y thirty six और कॉमा फिफ्टीन ये बी के कोऑर्डिनेट्स हो गए। ए हमने ओरिजिन पे मान लिया था, क्योंकि ओरिजिन क्या होता है, इसका भी ज़ीरो और परपेंडिकुलर वाली रियल नंबर लाइन का भी ज़ीरो है ना, तो ये भी हो गया, ये पॉइंट हो गया ज़ीरो ज़ीरो। अब ये पॉइंट हो गया वन वन है ना, ये पॉइंट हो गया टू टू, ये पॉइंट हो गया माइनस वन माइनस वन। ऐसे ही ये वाला पॉइंट हो गया माइनस फोर माइनस फोर, क्योंकि यहाँ पे एक्स भी माइनस फोर है वाई भी माइनस फोर है, है ना। ऐसे ही ये लाइन, ये नंबर यहाँ पे फोर होता, तो यहाँ पर भी ये फोर है, तो ये वाला पॉइंट हो गया फोर फोर। समझ पा रहे हो ना बात को? तो एक तो ये चीज़ है, है ना। तो अब डिस्टेंस फॉर्मूला देखो आता कहाँ से है, वैसे भी कि आप पाइथागोरस लगाते हो ना, डिस्टेंस फॉर्मूला आता भी वहीं से ही है। आपने देखो ज़रा ये क्या है, ज़ीरो है ना, यहाँ से यहाँ तक मैं इसको क्या कह देता हूँ, देखो अभी डिस्टेंस फॉर्मूला से कर लो आप इसको। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है हमारा, ए बी के बीच में जो डिस्टेंस है वो क्या होगा, डिस्टेंस फॉर्मूला से करेंगे तो हम x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर है ना। तो अब यहाँ पर एक्स टू क्या है, एक्स वन और वाई वन तो देखो ये ओरिजिन है, ये एक्स वन और वाई वन है, दोनों ज़ीरो ज़ीरो हो गए, तो यहाँ पर ज़ीरो पुट कर दो और यहाँ पर ज़ीरो पुट कर दो, ये माइनस और ये माइनस है ना। अब एक्स टू लिखना है, एक्स टू ये है कोऑर्डिनेट, मीन्स देखो ये पॉइंट भले ही यहाँ है बट इसका एक्स कंपोनेंट तो इससे यहाँ पर इस एक्सिस पर, इस वाली नंबर लाइन पर आप ड्रॉप करोगे, परपेंडिकुलर बनाओगे तो ये यहाँ पे कट करेगा ना, यानी 36 पे कट करेगा। इसका मतलब ये है कि इसका एक्स एक्सिस 36 है। ऐसे ही इसको आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे इस वाली पर दूसरी नंबर लाइन पे, जो कि हमने पहले वाली नंबर लाइन के परपेंडिकुलर बनाई है, इस नंबर लाइन पे इसको आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे, यहाँ से परपेंडिकुलर बन गया तो यहाँ पे 15 पे कट करेगी। मीन्स ये वाली जो नंबर लाइन है इस पे आप one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve fifteen पे कट करेगी। इसका मतलब वाई एक्सिस फिफ्टीन है। तो ये वाई वन और वाई टू ये वाई वन हो गया कोऑर्डिनेट और ये वाई टू हो गया, है ना। तो यहाँ पर एक्चुअली में एक्स टू वाई टू लिख देते हैं अब। तो एक्स टू क्या हमारा थर्टी सिक्स और वाई टू क्या हमारा, वाई टू क्या हमारा फिफ्टीन। तो ये एक्चुअल में क्या आ गया, पाइथागोरस के तरह से निकल के आ गया ना, थर्टी सिक्स का स्क्वायर प्लस में फिफ्टीन का स्क्वायर अंडर रूट में ये ए बी निकल करके देगा हमें, है ना। अब इसमें आप डायरेक्ट भी पाइथागोरस लगाते तो क्या होता, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर बराबर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, है ना। तो बस इसको कैलकुलेट करना रह गया है। तो थर्टी सिक्स का स्क्वायर क्या आएगा, फिफ्टीन का स्क्वायर टू टू फाइव होता है, प्लस थर्टी सिक्स का स्क्वायर क्या आएगा, thirty six into thirty six करके देख लेते हैं यहाँ पर, छः नौ दो और एक बारह सौ छियानवे अंडर रूट। अब इनको ऐड करोगे आप, बारह सौ छियानवे प्लस टू टू फाइव कितना आ गया, एक नौ और एक दस, दो बारह का दो एक, दो दो चार और एक पाँच और एक, पंद्रह सौ इक्कीस आ गया। चार पाँच ग्यारह का एक, चार पाँच ग्यारह का एक, नौ और एक दस और दो बारह का दो एक, दो दो चार और एक पाँच का एक और एक दो, पच्चीस सौ इक्कीस आ गया। नहीं, चार पाँच ग्यारह का एक, नौ दस, दो बारह का दो एक, दो चार एक पाँच और एक, ये पंद्रह सौ इक्कीस ही आ गया, पंद्रह सौ इक्कीस अंडर रूट इतना आ गया। तो पंद्रह सौ इक्कीस क्या हो गया ये अंडर रूट में, आप खुद देखो ज़रा, ये सोलह सौ से थोड़ा सा कम है ना। अगर ये मान लो नियर, ये आपका इसको नियरली कर लो सोलह सौ है ना, तो सोलह सौ आप कर लोगे तो क्या हो जाएगा, ये नियरली ये फोर आ जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा सिक्सटीन का अंडर रूट इंटू हंड्रेड का अंडर रूट, ऐसे लिख सकते हो इसको। तो फोर इंटू टेन यानी कि फोर्टी किलोमीटर आ गया, यानी कि थर्टी सिक्स ऐसे गया, फिफ्टीन ऐसे गया, तो ये वाला एवरेज में रफली फोर्टी किलोमीटर के अराउंड आ गया, है ना। अब थर्टी नाइन देखो हम इसको निकालने की कोशिश करते हैं, ये भी आ तो इतना गया वैसे हमारा, लेकिन अब हम थर्टी नाइन का स्क्वायर करके देखते हैं एक बार। एक सात पाँच बारह का दो एक, तीन चार और एक पाँच और एक, देखो पंद्रह सौ इक्कीस आ रहा था, है ना। पंद्रह सौ इक्कीस तो थर्टी नाइन का ही था, बस मुझे याद नहीं था, मैंने इसलिए आपको एक ट्रिक के वे में बताया, बट वो एग्जैक्टली निकल आया। तो पंद्रह सौ इक्कीस हमारा मिल गया। तो हमारा ए बी क्या है, थर्टी नाइन किलोमीटर है, क्योंकि पंद्रह सौ इक्कीस चल रहा था ना हमारा। लेकिन फिर भी अगर आपको सपोज यहाँ पंद्रह सौ इक्कीस ना होता, पंद्रह सौ इकतालीस होता, पंद्रह सौ इकतालीस होता या पंद्रह सौ इकसठ होता या पंद्रह सौ इकहत्तर होता, पंद्रह सौ इक्यासी भी हो सकता था, पंद्रह सौ इक्यावन भी हो सकता था, है ना, पंद्रह सौ इक्यानवे भी हो सकता था। तो आप क्या लिख कर के आते हैं आंसर में, रफली अराउंड फोर्टी किलोमीटर। तो आप उससे एक पहले का निकाल के देख लेते कि थर्टी नाइन पे क्या आता है। देखो थर्टी नाइन पे इतना आ गया, तो पंद्रह सौ इक्कीस तक तो ठीक है, बाकी पंद्रह सौ इकतीस से लेकर के सोलह सौ तक आप यही लिखाओगे कि एवरेज में थर्टी नाइन है इसका या एवरेज में फोर्टी है इसका, है ना। तो अराउंड इतना इसका आंसर आ गया। तो इसका मतलब टाउन ए और बी के बीच में थर्टी नाइन किलोमीटर्स का फासला है। एक्चुअल में हमने कैलकुलेट नहीं किया, जाकर के यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल नहीं किया, लेकिन हमें लोकेशन पता थी कि ईस्ट में जाएंगे तो थर्टी सिक्स और वहाँ से फिर नॉर्थ में जाएंगे तो फिफ्टीन। तो एक्चुअल में हमें यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस पता चल गया। तो डिस्टेंस फॉर्मूला इस तरह से हेल्प करता है। ये एक्चुअली पाइथागोरस थ्योरम से ही आया है।